स्वागत है आपका Delhi Bytes के NCERT Exemplar सीरीज में। जैसा कि आप जान रहे हैं कि हम इस सीरीज में NCERT Exemplar के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं और साथ ही उसके उस आंसर के पीछे के लॉजिकल रीजन को भी जानने का पूर्ण प्रयास कर रहे हैं। ये video lecture 11 biology chapter third plant kingdom यानी पादप जगत के बारे में है। इसके बाद अन्य जितने भी चैप्टर हैं उन सब के वीडियो लेक्चर्स को अवेल करने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, जहां पे कि NCERT Exemplar 11 Biology नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। Go and check it out for more chapter wise analysis. Moving to the question sections. Cyanobacteria इन निम्नलिखित में से किस कैटेगरी में वर्गीकृत किया जाता है? तो सियानोबैक्टीरिया के बारे में दो सबसे खास बात यहाँ पे जान लेनी चाहिए हमें कि सियानोबैक्टीरिया मोस्ट प्रिमिटिव बैक्टीरिया है, ठीक है। और दूसरी चीज उनको हम बीजीए कहते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी। यहाँ पे एक इमेज है नॉस्टॉक का, जो फिलामेंटस ब्लू ग्रीन एल्गी है। इसमें एक हमारे पास शब्द दिख रहा है हेट्रोसिस्ट। ये हैं वो cells, heterocyst cell specialised cells होते हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, जिसकी वजह से जो सियानोबैक्टीरिया या, या ब्लू ग्रीन एल्गी हैं उनकी इंपॉर्टेंस बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। वो सॉइल में नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करते हैं, जिसकी वजह से पौधे या पैदावार जो है वो बहुत ही अच्छी होती है। तो जैसा कि मैंने पहले बताया कि ये सबसे ज्यादा प्रिमिटिव है और दूसरे ये बैक्टीरियाज हैं। प्रिमिटिव बैक्टीरिया मैंने कहा, प्रिमिटिव बैक्टीरिया सिर्फ और सिर्फ किंगडम मोनेरा के पार्ट हो सकते हैं। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन कि फ्यूजन ऑफ टाइल गैमेट। अब देखो यहाँ पे फ्यूजन पूछ रहा है, फ्यूजन यानी कि समागम हो रहा है दो मोटाइल गैमेट का, दोनों चल सकते हैं लेकिन उनका साइज जो है डिसिमिलर है। ये सवाल बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन अलग-अलग तरीके से। यहाँ पे fusion of two motile gametes है कहीं और डिसिमिलर साइज है, कहीं पे fusion of two motile gamete और सिमिलर साइज होगा, कहीं पे कि जो मेल गैमेट है वो मोटाइल होगा, फीमेल गैमेट जो है वो स्टैटिक रहेगी, जिसकी वजह से जो फ्यूजन हो रहा है उस फ्यूजन को क्या कहते हैं, इसके बारे में पूछा जाएगा। तो जब हम इसको देखते हैं तो इस तरीके से एक डायग्राम है जिसको याद रख सकते हैं हम कि ये देखिए दोनों साथ साथ है, एक जैसा है, that is isogamy, iso means same. Next कि फीमेल जो है बड़ी है और मेल जो है छोटा है, यानी दोनों के साइज में भेद है, अंतर है, that is anisogamy. Moving to third section की जो एग सेल है यानी फीमेल गैमेट है वो स्टैटिक है, कहीं पे भी रुका हुआ है, इसके पास देखिए कोई फ्लैजिला नहीं है, यानी कि ये कहीं पे एक जगह स्टैटिक है। और जो मेल गैमेट है that is sperm, इसके पास फ्लैजिला है, that is कि ये मूव कर सकता है। तो ये है हमारा ऊगैमी। तो हमारा क्वेश्चन के अनुसार ये वाला आंसर होगा, that is anisogamy. So our answer will be C anisogamy. Moving to next question, holdfast, stipe और फॉन्ड मिला करके कौन से प्लांट बॉडी का निर्माण करते हैं? तो NCERT में बनाया हुआ है हमारे डायग्राम, उस हिसाब से ये देखिए ब्राउन कलर के एल्गीज हैं जिनका की, जिनमें की फ्रॉन्ड, स्टाइप और होल्ड फास्ट पाया जाता है। यहाँ पे ऑप्शंस में देखें तो सारे के सारे एल्गी हैं। Rhodophyceae, R for red, R for Rhodophyceae, याद करने का बहुत अच्छा तरीका है ये। क्लोरोफाइसी, क्लोरोफिल से हम ये ध्यान रख सकते हैं कि क्लोरोफिल ग्रीन होता है, तो उसी तरीके से जहां पे क्लोरो वर्ड हो, यूज हो गया, that means कि ग्रीन एल्गी के बारे में यूज कर रहा है। एंड लास्ट हमारे पास रह गया फियोफाइसी, तो ये याद करना बहुत आसान है कि ये ब्राउन एल्गी है। तो ब्राउन एल्गी है जिसमें होल्ड फास्ट, स्टाइप और फॉन्ड मिलता है, सॉरी फ्रॉन्ड मिलता है। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, जो प्लांट बॉडी है उसका थैलस लाइक ऑर्गेनाइजेशन है, थैलस लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, शोज राइजॉइड, यानी कि राइजॉइड जो होते हैं वो रूट लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, रूट नहीं होते वो कंप्लीटली, वो रूट लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। As in you can say कि रूट, अ, बन रहा है, इन प्रोसेस है, तो उसकी जो निर्माण, अ, की शुरुआत है वही है राइजॉइड। साइड बाय साइड ये हैप्लॉइड भी हैं और पानी की जरूरत है इनको ताकि ये अपना जीवन चक्र पूरा कर सके, क्योंकि जो मेल गैमेट है वो मोटाइल है। देखिए पानी की जरूरत है, थैलस लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, रूट लाइक स्ट्रक्चर है और प्लांट हैप्लॉइड है। तो हम अगर ऑप्शन में देखें तो टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट कभी भी हैप्लॉइड नहीं होते, उनमें जो मोस्ट जो प्लांट का पूरा साइकिल है उसको हम हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल नहीं बोल सकते हैं। जिम्नोस्पर्म तो बिल्कुल भी नहीं है, जिम्नोस्पर्म डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में आता है। मोनोकॉट्स आर हायर एंजियोस्पर्म्स, तो ये भी, आ, डिप्लॉन्टिक हैं। हमारे पास लास्ट ऑप्शन रह गया ब्रायोफाइट, तो bryophyte is the correct answer, क्योंकि ब्रायोफाइट्स को हम देखें तो थैलस लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन उन्हीं में होता है और उनमें राइजॉइड्स भी होता है। तो ये जो पहचानने का तरीका है ना, ये राइजॉइड की वजह से हम पहचान पाए कि ये ब्रायोफाइट्स हैं। तो ऐसे ही कैरेक्टरिस्टिक जो स्पेसिफाई करते हैं कि वो कौन सा क्राइटेरिया है, वो कौन सा कैरेक्टरिस्टिक है जिसकी वजह से वो दिया हुआ पौधा है, जो आइडेंटिफिकेशन करना है, जो पहचान करनी है, वो हमारे किस कैटेगरी में जाएगी, उसको आप ध्यान रखिएगा, तो ऐसे सवाल सॉल्व हो जाएंगे आसानी से। Moving to next question, prothallus के बारे में कि प्रोथैलस क्या होते हैं। तो ये देखिए प्रोथैलस का एक डायग्राम है। प्रोथैलस क्या होता है, ये गैमेटोफाइट है और साथ ही ये फ्री लिविंग इसलिए है because ये देखिए आर्किगोनिया है, archegonia is female sex organ and then antheridia, antheridia is male sex organ and rhizoid, अभी जिसकी बात हमने करी है, ये देखिए बाल जैसे बने हुए ना, root like structure, root hairs like structure होते हैं ये, ये है हमारे राइजॉइड्स। तो ये गैमेटोफाइट है, फ्री लिविंग है और हमें ये टेरिडोफाइट्स में देखने को मिलता है, that is pro thallus. Moving to next question, plant of this group is group are diploid. Diploid plants हैं और एडेप्टेड हैं कि वो किसी भी शुष्क और कठिन से कठिन परिस्थिति में रह सकते हैं और वो स्पोरोफिल्स बेयर करते हैं जो कि कोन्स कहलाते हैं। तो जैसे ही बात कोन की आती है हमारे दिमाग में ये एक स्ट्रक्चर बनता है कि ये कुछ ऐसा सा बन रहा होगा और कोन्स के बनने की वजह से उनको हम कोनीफर्स कहते हैं। जो भी स्पीशीज कोन्स बेयरर होते हैं उनको हम कोनीफर्स कहते हैं। तो कोनीफर्स हमने बहुत साल पहले क्ला-, छोटे क्लासेस में भी पढ़ रखा है कि कोनीफर ट्रीज जो होते हैं वो ठंडे प्रदेश में पाए जाते हैं और वो हैं हमारे पाइनस यानी पाइन, चीर, देवदार, ये सारे हैं। तो ये एक्सट्रीम कंडीशन में रह सकते हैं और साथ ही इनके पास कोन्स हैं। तो ये कौन है हमारे? ये हैं हमारे जिम्नोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म्स जो होते हैं वो एक्सट्रीम कंडीशन में रह सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कैसे पहचान सकते हैं कि जिम्नोस्पर्म की बात हो रही है, क्योंकि प्लांट ग्रुप डिप्लॉइड है और साथ ही इसके पास कोन्स हैं, तो ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर हो गया जिम्नोस्पर्म का। So moving to next question, embryo sac of an angiosperm is made up of. एक भ्रूणकोश किस हिसाब से या कैसा बना हुआ रहता है, ये कोशिका और केंद्रकों के हवाले से हमें बताना है। तो टिपिकल एंजियोस्पर्मिक एम्ब्रियो सैक कुछ इस तरीके का दिखता है। तो अगर हम इसके सेल्स काउंट करें तो तीन हमारे पास एंटीपोडल सेल हैं, एक हमारा सेंट्रल सेल है, तो तीन एक चार हो गए, दो सिनर्जिड हैं, चार पांच छह हो गया और एक एग सेल हो गया, सेवन हो गया। तो सेवन सेल्स होते हैं। अब हम न्यूक्लियस के टर्म्स में बात करें तो तीन न्यूक्लियस यहाँ पे है, तीन इधर हमें दिख रहा है, तो जितने सेल्स हैं उतने न्यूक्लियस तो होंगे। पर यहाँ पे एक एक्सेप्शन है कि जो सेंट्रल सेल है इसके पास दो न्यूक्लियस होता है, जिसको कि हम पोलर न्यूक्लियाई कहते हैं। तो यहाँ पे हमारा हो गया सेवन सेल्स यानी सात कोशिका और आठ केंद्रक, इनसे मिल करके एक भ्रूण कोश बना होता है एंजियोस्पर्म का। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ये भी कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, जहां पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हमें फाइंड आउट करने होते हैं। Diploid number of chromosome of a flowering plant is 36। Diploid है यानी कि two N is equals to thirty six हमें दे दिया है और क्रोमोसोम नंबर बताना है उसके इंडोस्पर्म का, उसका गणसूत्रों की संख्या बतानी है अब हमें इंडोस्पर्म की। तो अब देखिए ये सवाल के हिसाब से हमारा two N is equals to thirty six है, तो N is equals to eighteen हो जाएगा, ठीक है। और इंडोस्पर्म कब बनता है? जब डबल फर्टिलाइजेशन होता है। तो जैसे ही डबल फर्टिलाइजेशन होता है ये ट्रिप्लॉइड, इंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड हो जाता है। इंडोस्पर्म कैसे बनता है? तो जो हमारा सेंट्रल सेल था वो वो बनाता है, उसमें जाकर के जब दूसरा जो मेल गैमेट है फ्यूज होता है, तब जाके बनता है इंडोस्पर्म। तो ये पहले से ही उसके पास दो न्यूक्लियस थे, एक और न्यूक्लियस जुड़ गया तो दैट बिकम्स थ्री एन, तीन न्यूक्लियस हो गए। अब जैसे ही तीन न्यूक्लियस हो यानी थ्री एन हो गया तो ये थ्री इंटू एटीन, हमारा एटीन यहाँ पे एन की वैल्यू थी, तो फिफ्टी फोर। ये कई बार सवाल पूछा जाता है अलग अलग तरीके से कि आपको इंडोस्पर्म दे दिया जाएगा और आपको number of chromosome in gametes बताना होगा, गणसूत्रों की संख्या बतानी होगी जो हमारे गैमीट्स हैं उसमें। तो वहां पे हमें सिर्फ एन की वैल्यू निकालनी है और कभी भी जो गैमीट्स होते हैं अगर वो डिप्लॉइड प्लांट है तो उसके हमेशा ही एन होंगे, यूजुअली एन ही होते हैं। Moving to next question, protonema क्या होता है? तो प्रोटोनिमा एक टिपिकल प्रोटोनिमा का डायग्राम कुछ इस तरीके का बना हुआ होता है। तो सबसे पहली चीज यहाँ पे देखने लायक है जो ये मॉस का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है जब, तब प्रोटोनिमा का फॉर्मेशन होता है। तो ये रहा हमारा प्रोटोनिमा जो कि गैमेटोफाइट में कन्वर्ट होता है। तो गैमेटोफाइट में कन्वर्ट हो रहा है तो ये हमेशा ही हेप्लॉइड रहेगा यानी एन होगा। तो haploid and is found in mosses, ये मॉसेज में पाया जाता है। Moving to the next question कि जाइंट रेडवुड ट्री जो है वो इनमें से किसको बिलोंग करता है? तो NCERT में जिम्नोस्पर्म के सेक्शन में ऊपर से पांचवी या छठी लाइन है जिसमें ये बताया हुआ है कि दुनिया का सबसे बड़ा जो रेडवुड ट्री है, आप देख सकते हैं जो दुनिया का सबसे बड़ा ट्री है वो जिम्नोस्पर्म से बिलोंग करता है। इसकी हाइट लगभग 155 टू 160 और 165 मीटर्स होती है। इससे ज्यादा बड़ा पेड़ धरती पे नहीं पाया जाता है। So moving to the very short answer type question, यहाँ पे एक सवाल दिया हुआ है कि मैनिटॉल जो है फूड रिजर्व कौन से एल्गी का है? तो अगर हम इसको देखें तो ये है हमारा वो चार्ट जिसके थ्रू हमें पता चलेगा। NCERT में बहुत सारे ऐसे चार्ट बने हुए हैं, तो मैं ये आपसे कहना चाहती हूँ कि NCERT के जितने भी ऐसे चार्ट्स हैं उनको जरूर ध्यान में रखें। उन्होंने जितना बता रखा है अपनी किताब के कंटेंट में उससे कहीं ज्यादा चीजें हमें उनके चार्ट्स में मिल जाती हैं। जैसे कि यहाँ पे फ्लैजिला का नंबर और उनका पोजीशन, जो फ्लैजिला का, अ, संख्या है, उनकी जो संख्या है और उनका पोजीशन है जहाँ पे वो पाए जाते हैं वो यहाँ पे दिया हुआ है, जबकि उन्होंने किताब में ये चीजें नहीं बताई हुई हैं। तो ये देखिए क्लोरोफाइसी, क्लोरोफाइसी में फूड स्टोर, स्टोर्ड फूड होता है स्टार्च। फियोफाइसी यानी कि ये है हमारा ब्राउन एल्गी और जिसमें होता है मैनिटॉल, और दूसरा है लैमिनरीन, और रोडोफाइसी में है floridean starch. So our answer will be Phaeophyceae. Moving to the next question, इनमें हमें एग्जाम्पल देना है। तो ये भी बहुत ही अच्छा सवाल है जो कि कई बारी बायोलॉजी से रिलेटेड जितने एग्जाम्स होते हैं या कुछ ऐसे एग्जाम्स हैं जहाँ पे अगर बायोलॉजी पूछा जा रहा है तो उसमें ये सवाल पूछा जाता है। उसमें ये बताना होता है हमें कि इनमें से लाइफ साइकिल जो जीवन चक्र है उनमें से ये किसके किसके कैरेक्टरिस्टिक है। तो इसको याद रखने के लिए हम ये इमेज देख सकते हैं कि हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल की अगर हमें बात हो रही है तो ये रहा हेप्लॉन्टिक लाइफ लाइफ साइकिल में जो हेप्लॉइड वाला पार्ट है वो डोमिनेंट है और इसके एग्ज़ाम्पल क्या है हमारे? ये देखिए एल्गी, जो एल्गी है वो हमारे हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में आते हैं, right. And then haplodiplontic, haplodiplontic मतलब आधा आधा है, हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल भी है और डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल भी है, बीच में है। तो इसके हमारे एग्जाम्पल्स हैं ब्रायोफाइट एंड टेरिडोफाइट। और डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, ये देखिए डोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक जो होता है पूरा लाइफ साइकिल डिप्लॉन्टिक होता है, यानी कि वो डिप्लॉइड है। और इसके हमारे एग्ज़ाम्पल हैं जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। अब धीरे धीरे एडवांसमेंट आ गई है ना, ये एडवांस हो गए हैं, तो अभी डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल की तरफ़ बढ़ गए हैं। तो अगर हम देखें हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल तो उसमें हम एल्गी लिख सकते हैं, डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल एंजियोस्पर्म या जिम्नोस्पर्म जो आपका मन चाहे वो आप लिख दीजिए। हेप्लोडिप्लॉन्टिक, इसमें भी ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट हम दोनों लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पे ब्रायोफाइट लिखा है, आप यहाँ पे चाहें तो टेरिडोफाइट भी लिख सकते हैं। So moving to the next question कि प्लांट में, हायर प्लांट्स में वेल डिफरेंशिएटेड रूट सिस्टम होता है जो कि एब्जॉर्प्शन का काम करता है, लेकिन रूट के इक्विवेलेंट उसी के समानांतर उससे जो नीचे वाले प्लांट्स हैं यानी लोअर डेवलपमेंट वाले प्लांट्स हैं उसमें एक स्ट्रक्चर होता है, उसको हम क्या कहते हैं? वो है हमारा राइजोइड, जिसके बारे में हमने इतनी सारी बात की है, root like structure. Next question is कि जितने भी हमारे एल्गी हैं वो सारे हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को फॉलो करते हैं, लेकिन दो ऐसे एल्गी हैं जो कि हेप्लोडिप्लॉन्टिक यानी आधा आधा और डिप्लॉन्टिक यानी कि कंप्लीट साइकिल जो उनका जीवन चक्र है उसमें ज्यादातर जीवन चक्र का भाग डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को शो करता है। वो कौन कौन से हैं? तो हेप्लोडिप्लॉन्टिक शो करता है एक्टोकार्पस और डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करता है Ficus. Now moving to the next question कि ब्रायोफाइट में मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन को हम क्या कहते हैं? मेल ऑर्गन को हम एंथ्रीडियम कहते हैं और फीमेल ऑर्गन को हम आर्कीगोनियम कहते हैं। So this will be all for this video. आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां जाएं और नए वीडियोस के अपडेट को प्राप्त करें। Stay tuned to Delhi Bytes for more updates. God bless you all.